पवितर इसाइध दर्म के व्यक्ति बगवान मानते हैं, वो एक से अधीक हैं, वो ये तिन्नो देवता है, विर्मा विश्णो महिस, ये समझ नहीं पारे हैं, ये देखाता हूं, आपको प्रमाणित करता हूं, ये देखेगा, ये काल के पूतर है, ये पवितर बाइबल हम आ ये पवितर बाइबल संपुन जी उनद्धान बाइबल परबंदक संपादक डेविड स्टुवार्ड अंग्रेज जी परदान संपादक डॉनाल सी स्टांप्स, M.A.M.D.W. संजुक समा ऐसे ऐसे सारा तो पढ़ जो अची तरह, यूएस देखा हूं, इसके आमने उत्पत के यहां तक पढ़ लिया, फिर सांज हो ही फिर बहुर हुआ, इस परकार छटमा दिन हो गया, फिर सातमे दिन परमेशवर ने जो काम करता था उससे सातमे दिन विसराम लिया, कि आपने किये हुए काम से उसने सातमे दिन विसराम किया, यानि सातमे दिन आपने यह भी पढ लिया प्युत्र कुरान स्रीफ में तकत पर जा बेठा ठीक इसके बाद ये देखो अब हम आठ परिश्ट पागे उत्पति गरंथ के इसमें साथ नंबर योहा प्रमिस्वर ने पूरव की और अदन में एक वाटी का लगाई और वहां आदम को जिसे उसे ने रचाता रख दि और योहा प्रमिसवर ने भूबि के सब बाती के वर्क्स जो देखने में मनहौर और उनके फलड़ काने में अच्छे हैं उगाय और वाटी का के बीच मैं जीवन के वर्क्स को और बले बुरे के ग्यान के वर्क्स को लगाया ठीक तब योहा परमेस्वर ने आदम को लेकर अदन की वाटिका में रखा और वह उसमें काम करें और उसकी रख्षा करें ठीक है योहा परमेस्वर ने आदम को आग्या दी कि तू वाटिका के सब वरक्सों का फल बिना खटके खा सकता है बले बुरे के ग्यान का जो वरक्स है इसका फल तू कभी नहीं खाना क्योंकि जिस दिन तू ये फल खाएगा उसी दिन अवस्य मर जाएगा अब ये आठ प्रिश्ट पढ़ रहे हैं अठारा नमबर पिर योहा प्रमेशवने आदम का कैला रहना अच्छा नहीं है मैं इसलिए इसका एक साहिक बनाऊंगा और उससे मेल खाए तब योहा प्रमेशवने आदम को भरी नीद में डाल दिया अचेत कर दिया उसकी अड़ी निकाला के फिर उसकी हड़ियों को मैंसे वो अववा बना दी यहाप रमिस्वन ने पसली मैंसे जो उसने आदम मैंसे निकाली थी इस्त्री बना दिया और उसी को आदम के पास ले गा आदम ने कहा यह मेरी हड़ियों में की हड़िय है और मेरे मास का मास है इसलिए इस का नाम नारी होगा, क्योंकि यह नर्म में से निकल गई है, आदम और उसकी पत्नी दोनों नंगे थे, पर लजाते नहीं थे, क्योंकि उन ग्यान नहीं था, अब नो प्रिष्ट पर देखो, अब हम यहां गे, मनुष्य का पतन, युहा परमेश्वर ने जितने ब वर्क्स का फल ना खाना, श्त्री ने सरफ से कहा कि इस वाटिका के वर्क्स के फल हम खा सकते हैं, पर जो वर्क्स वाटिका के बीच में है, इसके फल के विसे में, परमेश्वर ने कहा है, ने तो तुम इसको खाना, और ने इसको छूना, नहीं तुम मर जाओगे, सरफ ने इस्तिरी से कहा तुम निस्टे नहीं मरोगे नहीं मरोगे तुम खाओ इसको वर्ण परमेश्वर आप जानता है कि जिस दिन तुम उसका फल खाओगे उसी दिन तुमारी आखें खुल जाएंगी और तुम भले बुरे का ग्यान पाकर परमेश्वर के तुल हो जाओगे तब उन दोनों के आखें खुल गी उनको मालम हुआ की वे नंगे हैं इसलिए उन्होंने अंजीर के पत्ते तोड़कर लंगोट बना लिए यह यहा परमेश्वर जो दिन के ठंडे समय वाटिका में फिरता था बता नराकार फिर फ़रेगा क्यों करें वाटिका में फोरमलेस बताओं है रद प्रमात्मा केते मुती मुक्तादर सतना ही यो जग है सब अंदरे दिखत के तो नेने चसे में उनका फिर्यावतिया बंदरे देख युहा परमेश्वर जो दिन के ठंडे समय वाटिका में फिरता था का सब्द उनको सुनाई दिया तब आदम और उसकी पत्नी वाटिका के वाटिका वर्क्सों के वीच में युहा परमेश्वर से छिप गए तब युहा परमेश्वर ने पुकार कर आदम से पूछा तू कहा है उसने कहा मैं तेरा सब्द बारी मैं सुनकर डर गया क्योंकि मैं नंगा था इसलिए छिप गया उसने कहा किसे तूम्हे बताया तू नंगा है क्योंकि मन नद बोड़ी बूच बना आकर छोड़े रखे था अग्या दी तेरे को किसे ने बता ती था तू नंगा है देखो बगवान कह रहा है जिस वर्क्स का फल खाने को मैंने तुझे मना किया था क्या तू ने उसका फल खा लिया है आदम ने कहा जिस तरी को तू ने मेरे संग रहने को दिया है उसी ने उस वर्क्स का फल मुझे दिया और मैंने खाया तब युहा पर मैंने इस तरी से कहा कि तू ने ये क्या किया इस तरी ने कहा कि सरप ने मुझे बैका दिया तब मैंने खाया अब डिरते के हैं बचारे अब हम आगे दस प्रिष्ट पे नो पड़ लिया अब देखिए आदम ने अपनी पत्नी का नाम अवा रखा क्योंकि जितने मनुस जिवित हैं उन से भी की आदी माता हुई अब यूहा परमेस्वर ने आदम और उसकी पत्नी के लिए चमड़े के अंगरखे बनवा कर उनको पना दिये बता वो निराकार क्यूकर गिलगे लंड़ेगा कैसे गुमेगा उसके कपड़े लया अबनों आके अरपर आयों उनता ही देखो फिर यूहा परमेस्वर ने कहा मनुस भले बुरे का ग्यान पाकर देखो कमाल की बात हम मैं से एक के समान हो गया इसलिए अब ऐसा नहो की है हाथ बढ़ाकर जीवन के वरस का फल तोड़के खाले और सदा जीवित रहे अपना अत्माओं ये है निसकरसी निसत गरंथों का अब जिसको ये अपना बगवान मानने है कौन इसाई दर्माले अजिस ने आदम के साथ ये वारता करी वो नहों कह रहा है कि इन यो बले बुरे के ग्यान अणा फल खा लिया इसको खाकर ये हम मैं से एक के बराबर हो गया इसका मतलब है इसाई दर्म के वगवान भी एक से अधीक है अंडर्स्टूर फिर देख लो उत्पत्ती गरंथ है इसके दस नमबर प्रिष्ट पर ये तीन का बाई से फिर वगवान कहा मनुस भले बुरे का ग्यान पाकर हम मैं से एक के समान हो गया है ठीक है इसी से दो गया है एक से अधीक है इनके वगवान वही बर्मा भी शुनों मैं और ही बाग़े दिखाता हूं आप देखिए का ये उत्पत्ती उत्पत्ती गरंथ है प्रेश्ट नमर हम तेईस पाएगे और इसकी सतर में आयत का ये देखिए खतने का बचाओ अब अबराहम 99 वरसका हो गया तब योहा ने उसको दरसन देकर कहा मैं सर्वस अक्तिवान इस्वर हो मेरी उपस्थिती में चल और आगे दिखाता हम आपको ये देखिएगा 24 प्रेश्ट पे 24 प्रेश्ट पे ये ही उत्पत्ती गरंथ था ये जेन्सियस बोलने इसको इसकी तीन अतित्ती 18 अबराहम ममरे के बांज वर्क्स के बीच कड़ी धूप के समय तमबू के दौार पर बैठा हुआ था तब योहा ने उसे दर्सन दिये बगवान ने ये योहा कहा है परमात्माने उसने आख उठा कर दृष्टी की तो क्या देखा कि तीन प्रुस उसके सामने खड़े ये तीन नोगर माभी सुनो महेस अन्ने रूपदार के वहां खड़े हो गया के देखो जब उसने उन्ने देखा तब उनसे भेंट करने के लिए तमबू के दौार से दोड़ा और भूमी पर गिर कर डंडूत की और कहने लगा हे परभू यदि मुझ पर तेरी अनुगरे की दृष्टी है तो मैं विल्ती करता हूँ कि अपने दास के पास से चले ना जाना मैं थोड़ा सा जल लाता हूँ और आप अपने हाथ पाउं तोकर इस वरस के नीचे भी सराब करे और मैं एक टुकडा रोटी ले आओं और उससे आप अपने अपने जीव को तरफ्त करे तब उसके पस्टाथ आगे बढ़ें क्योंकि आप अपने दास के पास इसलिए पधा रहें उन्होंने का तूट जैसा कहता है वैसा ही कर ठीक है अब ये तीन होगे और साकार होगे और फिर आगे कहता देखो प्रिश्ट नमबर पत्तीस पर ये वस्ट काफी प्योंना अपना अपना अशाब करनेंगे सांज कोवे दो दूट सोदाम के पास आए उन्होंसे एक तो टल गया रही दो वो चले गए सोदाम के पास और लूट सोदाम के फाटक के पास बैठा था उनको देखकर वो उनसे भेंट करने के लिए उठा और मूँ के बल जोक कर डंडोत कर रहा है हे मेरे पर वो अपने दास के घर में पधारिये और रात पर विसराम कीचिये बिना खमीर की रोटिया मना कर उनको खिलाए अपने अत्माओ यह है सचाई